आज के पिक बॉस में तो निकी तंबोली ने आग लगा दी, literally आग लगा दी इस दिवर्ड, पहले लोगों के दिलों में आग लगाई, लोगों के दिमाक में आग लगाई और शो खतम होते होते स्क्रीन पर फायर ला दिया, मैं अगर बात करूं तो आज सधात ने शहनास और अपने कनेक के बारें बात किया, मैं अगर बात करूं तो आज पवित्रा और राहूल के एक छोटी सी लफ सोरी is really very छोटी, आज वो खतम होती, आज वो खोटी होती होती दिखाई पड़ी, बहुत गंदे तरीके से, अगली, अगली, रुबीना और अभिनव के शादी की कल गई आज और अगर बात करें सारे लडगों आपस में जल रहे थे, स्धात को ले करके लड़कियाँ आपस में जल रहे थे, निकी को ले कर के, कुल ऐसा महाल बना, हाला कि जैस्मिन बहुत कोशिच करे इपने आपको देखाने की वो इनसे कर नहीं हो रही लेकिन सारी लड़किया निकी से बहुत इंसे केरो रही बहुत और सारे लड़कों को सधात से जान को छोड़ करके थोड़े खीज हो रही कि क्यों इसको इतना फुटेज मिल रहा है आज जब टास चल रहा था सारी लड़कियां सेड आइलेंड में सधात को वू करने वारी थी सारे कि हम क्या कर रहा हैं क्यों आएं याँ पर और जैसे जान बीचारा यूं जा करके यूं देख रहा था उसके दो पहलू है वह से डाट की तरह अपने आईडल को देख रहा था निहार रहा था और दूसरा उसको लगए ता यार सारी लड़किया तो इसको जाके चिपकरी हम कर के रहे हैं आपर तो वो एक खीज जो है उस सारे लोगों में दिखाई पड़ी मैं कर शुरुबात करो साथ चीजे लेनी थी सब लोगों को मिलकर का आप जानते हैं जो रूल बनाए गया है निकी गिवप करने के लिए इसको अपनी एक्स पॉइफिन की बहुत याद पारे थी और उसको फील करने के लिए उसको उसकी टी-शिर्ट और उसके बॉक्सर्स पहने थे जो बाकिस सब को उसकी लग रहा था क उसने का मैं बराबर कर दूँगी हम कहें बच्चे नहीं बैठे हुएं कुई आपर यह नहीं करने अज बैद वर्ड्स भी निकले बीट भी हुआ हथ यहा जीब पक्राफ आ अभिनाव पर भी साया और तो वीप आने के शुरुआ बिक-बोस क्यौत्चे दिन正 मोई शुक्क है कि सभी लोगों ने कर सारा को हाईजीनिक किश्यूस की विविशे एक आईटम चाहिए था जान और चाहिए था अभिनव रखाए था जिन लोगों पिछले दिनों नहीं लेता निकी लगा था तिन दिनों से कपरे लिए अबसे अधा समान भी निकी के पास है आज भी बताएगे कि साथ अट कंटेनर्स पर निकी लिखा हुआ है निकी को अपनी आइलेश भी चाहिए उसको अपना पर लोग आपको प्यार होते हैं होट वाले में एक नेगेटिविटी आने का चांस रहता है तो कहीं निकी में वो नेगेटिविटी ना आ जाए एक वो जो है उसको बजा के रखना पड़ेगा हाला कि अभी स्क्रीन पर आग लगा रही है वो जब भी आती है देखने मज़ा उसका लेकिन एक्सपेशन जो है थोड़ा सा इरिटेटिंग उसकी परस्नेलिटी थोड़ी सी इरिटेटिंग ना लग जाए यह मुझे एक लग रहा है वक्त बताएगा पहराल पवित्रा ने सब को कहा इसको इतना इंपोर्टेंस मत दो एजास को समझाता रहा आजास को तुम बड़े एक्टर हो उम्र पे कहा नहीं इतने बड़े एक्टर हो सुनते तुम उसके एहसे करके नहीं रह सकते हो तो एजास समझा रहा था मुझे नहीं इच्छ लगता कि लोग गांगा पहुजाए अब एजास मुल्टिपल फीलिंग के साथ गुजर रहा है जास को का चस्ट समझाने मान गई तो एजास को बहुत गुस्ता आया बहुत या नि बहुत समाफ साथ समान लेने की बारी आई गिवप करने के लिटेयार नहीं दिने की निशानने डील क टीट code का थीक है एक समान में मैं तो तुम गिवब कर दो मैं ले लेती वांच मगर उसके बाद भी मामला अठका था और उसके बाद फिर सिधात ने जा करके निकी समझाया और तुरंट निकी ने हाँ बोल दिया तो ये तो अब निकी ज़रा फाइदा उठा रही है उसके बाद निकी ने तुरंट गिवब कर दिया आ गई और ये बात साब को बोली लगी पवीतरा ने कहा सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर गए इद तक गया वितरा के चेहर पर जास से चैरइब कि निशांद थोरा से एसा प्यां चेहरteenth आ गया की है यार ये क्याraph निकी इतनी तो एश तो सभी होते हैं हिना और गौहर दोनों सधार्थ भी हुए वैसा सधार्थ को पिंपल्स आये थे एक तस्वीर जो है वाइरल हो रही है वैं आपको दिखाती हूँ यह तस्वीर जिसमें सधार्थ के पिंपल्स पे दवाई लगा रही है गौहर गिए देखें सधार्थ की पिंपल्स विजिबल थे बहुत सारे पिंपल्स जब कोई याद करते हैं हिच के आती है न पिंपल्स आते हैं किसी की याद करने पर कोई गुस्सा करते तो पिंपल्स आते आ सकते फिर गुस्सा है उसके बारे बात करेंगे वीडियो में कि उसके वह तो मेरा फीवरेट टॉपिक उसके बारे में ज़रूर बात करेंगे तो फिर सारा का मूत्रा उसो गुस्सा आया रूबीना इस बिच रूबीना ने बहुत ज मैं आपकी बात नि मानों कि सिर्फ का तुरंट उसने जवाब दे दिया अगर बिग बॉस ने बताया कि सीनियर बॉस ने बोल दिया कि सीनियर्स की बात माननी सीनियर्स आपको Instruction दें एड़े एनिवेज रूबीना में ego issues है थोड़े और रूबीना में जिद भी एव जो में विसे अगर निकी की मालें तो रूबीना घदी है घदी घदी पहुत साल काम किया रूबीना सुनेगी तो पिटाई कर देगी उसकी एनिवेज तो और वैसे सदाथ ने आप इतना चीट्टूस बनाते हो कहां से सीखा मा की कोक से मेरी मा भी तैट्टू बनाती थी मैंन वहां से इन्हारिटिन किया है रीटा आंटी सिधार तभी आने वाला है थोड़े धिर में इस बार तो कान पकड़ने बनेंगे पकड़ने पड़ेंगे आपको आपको टाटू वाली बना दिया उसने एनिवेस तो आगे आच्छा इनास की बारे में दो लोग ने बात की गोहर समय और गोहर के साथ मैं जैसमिन बसें दोनों जन्य दोनों सीनिर जैंड गहर तो सेन denlles सरा तो जैसमिन सदाती दगात काम कर चुके तो उसका एक हख है तो कई यह भी कहा कपड़े की बात आई तो निकी की थोड़ी जादा ही कर रही है उसके बाद निशान से डील होने के बाद नहीं मानी उसके सिधार्त ने आकर के जो है सिधार्त ने डील की और तुरंद मान गई पूरा घर अगेंस होगा गुसा आया उसे एकदम अच्छे से तुरंद जाके कहें देख मैं बच्पन से ऐसी वैसे बाद निकी निशान को टेस्किया जब निशान ने निकी के लिए गिवप किया तो निकी उसे पूछना चाती थी कि तुम क्यों गिवप कर रहे हो तो मुझे अपना फ्रेंड मानते हो इसलिए या बाकी लोगो खाना नहीं मिलेगा इसके लिए निकी ने एक जाहिर क पसंद नहीं तुस्से निशान में दोस्तों दूना मंगे निशाने तुरन जवाब दे दिया कि पहली बात तो यह कि सारे लोग खाना नहीं खा रहे और दूसरी बात यह कि तुमने प्रॉमस किया कि तुम कल जो है अब तुम गिवप करोगी तो कल एक सेटलमेंट होगा तो वहाँ पर तुरन निकी वहाँ से ऐसे करके हट लेकिन निकी को बुरा लगा शी सर्चिंग फॉर गुट फ्रेंड और उसको अभी वो गुट फ्रेंड किसी में नहीं मिल रहा है तो कि सारे लोग गैंग अप सारी लड़कियां गैंग अप हो रही हैं से खिलाफ लड़के बोड़के जो है चिड़रें अभी नव को बहुत घुसा आया एजास सो घुसा आया शेदर पसंद करता दा राहूर पसंद करता था बहूत जान पसंद करता है एजास पसंद करता है सब निशान ने अपनी पसंदगी नहीं दिखायगा मैं ब highways की बात करूं Ajax Lattu है full on Jan Lattu है Shazan Lattu है और कॉर मचा अभीनव और Ajax Lattu है, अभीनव नहीं अभीनव थोडवाँ से इरिटेटेटिड है और इसके अगर अगर हम बात करें तो निशान निशान नीट्रल है उसने थोड़ा भी जो है वो दिखाया नहीं अब तक तो निकी अपना पॉइंट बहुत क्लियर कर रही है कि वह इसलिए कर रहे है कि यह लोग वर्थ नहीं है मैं अपने लिए कोई चीज मांग रहे हैं तो मैं इन लोग के लिए सटरफाइस क्यूं करूं जब दोस्त बन जाएंगे तब उसने जस्टिफाइए कि अपने एक्ट को कि अगर मैं यह कर रही हूं तो मेरा कोई दोस्त नहीं है मैं क्यों किसे के लिए गिवप करूं और यह स्टांड रखा उसके बाद आया ग्रांड ओमाइगाड सिड आइलेंड जहां साली लड़कियां टैटू मास्टर सेक्सी एन हौट टैटू वाला के पास जाकर टैटू बनवाएंगी और उसके बाद गराज वाला तो ठीक होगा गराज वाला तो लेकिन अगराज में पानी वाला हो है वह वह भी आपनी के साथ क्लीनिग मर्ड और वह एक्ट और तीसरा बार बीबी उधा जो भी वॉट्वाटेबर सिय या पूल बार जो भी था तो उस वह एकदब वहापिस से डूस आइलेंड का मालिक है वहाँ पर ही सब होगा और लड़के बिचारे जलेंगे कुडेंगे उनको भी कुछ देना चाहिए था यहां टास्क सारे लड़कों की ऐसी जाली जल रही थी ऐसी वाली जल रही थी कि सिधार अब यहां पर बताऊं सिधार जो है उसको तो लगा टास्क सुनते उसको लगा आप तो बॉस मेरी लगने वाली है बाहर टीवी देखकर एक कोई उबलने वाली है और मेरी बैंड बजाने वाली है टास्क सुनते उसके चले का एक्सप्रेंट ऐसा वाला था उसको ल बनाने गए तो उन्होंने सबको बनाने शुरू किये पहली आई पवित्रा पवित्रा ने बहुत होट तरीके से सब कुछ वो किया कि मैं तो बहुत पहली बार इतने होट लड़के से नहीं यह तो जैस्मिन ने गाहा था कि मुझे जानवरो वाले एक्ट भात पसंदी तो वाइल लिजर्ड बनवार उन्होंने बना के तो उसने कहां कहां किस warmth किसork कि इसकिया त रहा कि होता है कि लड़कियां सामने वाले को भी मैसेज दिना चाहती है कि इसमें माक्स के साथ के साथ साथ एक perception की बात होती है कि लोग के दमाग में तो पर वित्रा ने वहां पर एक अच्छा क्या उसने सारा आई सारा कमफटीबल नहीं था बिलकुल भी इसे हाट वाला पूरण हाट उसका भिगड़ गया और सदात ने बोल भी दिया कि ये का सारा ने पुझा कहा से सीखा इतना चाट्यू बढ़ाना मा की कोक से अब जाओ घर मा बराबर करने वाली है तो दिल बाद में जब दिल अच्छा नहीं बना तो आप दिल से यहां नहीं थी ना इस टाट्यू अच्छा नहीं बन पाया सार ऑधरी ने ओ पहले ईपिन रखा था अब तो अब लोगों को लगशा क्या है इसके अधर क्या पहना है और निकी को हिना ने पूरी टिप्स दु थी किसमें short short dresses hot lips और कैसे क्या करना है mud करना है क्या करना सारा कुछ गाइड निकी को हिना नहीं कहता हिना और गौहर दोनों की फेरेट भी निकी है तो निकी आई और उसने आते ही जो उसने जब कपड़े निकाला तो शी वस होट और उसने सिधार से बाद सिधार पूरी तर से मत आज भी यह बात की कि जब डिक्की ने मांगा shorts और टी-shirt अपने ex-boyfriend का तो सिधार को गौहर ने का यार तेरा तो पूरा पूपट हो गया यह तो अपने ex-boyfriend की बात कर रही है तो सिधार ने का रहे ex-boyfriend मेरे तो था मेरे gray shorts ही लिकर आई है पहले हमारा breakup हो गया यहां करके फिर शुरू करने वाले हैं तो सिधार की डायलोग उसकी spontanity की तो कोई मतलब मिसाल ही नहीं है फट से डायलोग जो मारता है ना वैसे डायलोग बहुत रेरली लोग मारते हैं और यह बाइदेवे यह सिधार की पिछले सीजन में सफलता का कारण भी था उसके बाद कट्ट के सामने वह मतलब दूर से दिख रहा था कि वहाट हो रही है मगर वह एक्दम comfortable थी श्यूज विदन हर स्किन श्यूज नॉट अनकम वर और दूसरा उसने सारी लड़कियों के बिचिंग की सारी लड़कियों की रुबीना गधी है सारा अच्छी लगती थे लेकिन डिसियर की दोस्त है उसको पता है सिदात जैसमीन साथ काम कर चुके अच्छी दोस्त जैसमीन की बुरहीने की लड़की बहुत ज्यादा स्मार्ट बहुत आगे जाने वाली है अकल है और बहुत ज्यादा होट लग तो इसका टैट्टू भी बहुत अच्छा बना उसने पूरा सिधाथ पूरा लिटेरिली bene ard Dunnig sirv Key जब लगने वाली एना बाहर जो बैठी एक लंकさい भाल यह सवरी उसके बाद फिर आई अपनी जैसे बसीन उने का पहली बार मैं कितनी लखी हूँ कि ऐसे हैंसम इतना हॉट लड़का स्टाइलिश लड़का जो है मुझे टाटू बना रहा है पहली बार में टाटू बना रही हूँ और फिर उसके बद पूछा आप सिंगल हैं तो सदा तो उसने का इतना भी अगर आप बोलोगी तो मैं हो जाओंगा हंडिट पसंट उसने का हंडिट पसंट उसने का पश्टा होगी तुम यहां बोल करके रुबीना उसकी बात पहाडन फैन फॉलॉइंग कम कदम पड़ा रुबीना थोड़ी बोरिंग लगी यहां पर इस टास् पर विश्वास मत करो अगर ऐसा करोगी तो थोड़ा गड़ बड़ो जाएगा नहीं उसके बाद फिर अगर मैं बात करूं अगले टास्क के पहले सदात ने शैनास की बारे में क्या कहा तो वो पॉइंट मैंने गौहर ने पूछा उससे की connection कि मैं सिंगलों connection उसने का कि she's very innocent yeah and was one label vulnerable people contestant जो है घर में लोगों को use करते हैं you know game में आगे जाने के लिए use करते हैं और अपने time में तो बहुत innocent थी easily available थी कि लोग उसको use करते थे emotionally लोग उसको use करते थे और अपना काम बनाते थे मुझे बहुत वर नेबर लगी और आई फेल्लाइक कि आई शुट प्रोटेक्ट हो कि मैं उसको प्रोटेक्ट करूं और उस तरह से you know and then connect बन गया और हम बहुत अच्छे दोस्त हैं तो दोस्त का status तो वो लोग maintain करते ही हैं इसके बाद जो वो वाला टिप टिप बरसा पानी वाला है वो तो आग लगाने वाला literally है मड में वहाँ पर सधार्थ की और निकी chemistry देख करके वो रश्मी और सधार्थ की on-air chemistry दोनों में कितनी दुश प्रोफेशनल आक्टर्स निकी और सधात में वैसा ही नजर आ रहा था कम से कम आज जो ग्लिम्स देखें उसमें बाकी लोग रूबीना भी वू कर दिया अभीना अपना सर पकड़ के बटाओ था वैसे हाँ बीच में जब इम्म्यूनिटी टास्क की बात आई बिग बॉस उसके अद्ले के इन बाद में वो क्या आप स्कोर वो आगे सटल होगा वंक जैसे से बीतेगा स्कोर सटल होगा रूबीना इस राउन में बच गई है पहले राउन में एक बंदा गई है अगले में एक जाएगा और लास्ट में बार वाले में तीन में से एक सेलेक्ट होगा तो आज सब लोग insecure नज़र आए, निकी से बहुत ज़्यादा insecure, रुबीना थोड़ी से negative और admin नज़र आई, एजास confused हो गए, निकी का behavior देख, उनको लगा था निकी अच्छी है, भोली है, थोड़ा confused हो गए, निशान जम नहीं पा रहा है, उसको थोड़ा सा issue हो रहा है, जा जान जो है, उसको लगता है कि निकी बहुत ज्यादा वो करें, और राहुल ने भी निकी को समझाने कोशिश की है, यह राहुल और निकी का भी एक unset connection है, जो निकी ने बताया था, रास खोला था, voice notes और गाने वाने का, समझाने कोशिश करा था राहुल, विसे राहुल का बहुत इरिटेटिंग साइड सामने है, जब पवित्रा के साथ, पुन्या निकलता है, पवित्रा के साथ, खाना बनाने पिले के इतनी बदजुबान तरीके से पुन्या पवित्रा ने और राहुल दोनों ने एक्ट किया, तुचल भाग कुट्टे की तरह कभी भूके रथ करते हैं मतलब यह नहीं तू मस्च चार दिन में रीली आम शौग नमीज्ट आगे क्या होगा वैसे हम रूली लुकिंग फॉवर्वड टू कल का एपिसोड मजा वैसे सिडनाजियन्स भाई लोग शान तो जो सदात गेम खिलने आया है शहनास के सामने गेम प्लान करके आया ह शीज एपसलूटली आल राइट आज जो लाइफ क्या था वो ठीक है अपनी जगह पर ठीक है वो बोलना बनता है शहनास का नेचर है मगर उन दोनों का बॉंड बहुत स्ट्रॉंग है वो दोनों जैसे रह रहते हैं जैसे उनकी दोस्ती थे वह वैसी ही इंटेक्ट रहेग अगले वीकेंड पर बहार आजाएगा और शहनास को पता है कि घर के अंदर गया है तो टास्क खिलना पड़ेगा गेम में परफॉर्म करना पड़ेगा अब यह तो बिग बॉस ने उसको दिया सिडाइलेंड उसने थोड़ी से लग किया कि मैं बनूंगा ऐसा पड़ेगा तो शहनास को भी बात समझ में आती तो सिड्नाजियन्स चिल सिदार्ट शिल सिदार्स प्रेंग वेरी वेल एंड शैनास इस प्राउड अफ है और यह बिग बॉस जो है धीरे धीरे बहुत इंट्रेस्टिंग होता जा रहा है और कैलेक्टर्स धीरे धीरे बाह किजेगा अगर मैं कभी भूल जाती तो मुझे डांटता है राहुल कि आपने मेरा शो मेरे शो के बार में टीज नहीं किया तो आप सभी वेट करेगा इस रिवीव के बार राहुल भोज का रिवीव भी आएगा डीटेल रिवीव इंतजार करेगा फिल हाल यहां पर इतना जाएग पिल राहुल झाल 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 sat लांटता हैंवह।